हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे S C E R T के द्वारा शुरू किए गए रीडिंग कैंपेन के तहत क्लास फाइव की वर्क इंग्लिश की worksheet नंबर थर्टी नाइन, जो कि फिफ्थ ऑफ मार्च 2022 की worksheet है और इसका थीम है बच्चों लेट्स प्ले। आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए इस worksheet को हम स्टार्ट करते हैं। Hello my dear children, hope you are enjoying reading Mithu's adventures with his friends in Africa. तो उम्मीद है आपको मिट्ठू का जो एडवेंचर है जो उसने अफ्रीका में किया है वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा होगा। He is going back to India soon. वो जल्द ही इंडिया वापस जा रहा है। Let's read aloud about his last adventure in Africa. तो चलिए पढ़ते हैं उसके अफ्रीका में लास्ट जो उसने एडवेंचर किया है उसके बारे में। Look at the pictures to identify the animals. और हमें पिक्चर्स को देखते हुए एनिमल्स को आइडेंटिफाई करना है। ठीक है बच्चों, अब देखो यहाँ पे एक छोटी सी स्टोरी है, इसको हम पढ़ लेते हैं। Mithu the parrot, Henry the hippopotamus, Jumbo the baby elephant, Tik Tik the chameleon and the Montu the monkey were in a playful mood. ये सभी जो एनिमल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्लेफुल मूड में थे, खेलना चाह रहे थे। They decided to play cricket और उन सभी ने सोचा कि वो क्रिकेट खेलते हैं। As they walked past a leafless tree, Mister Willy the owl warned them not to go down the riverside to play as a group of crocodiles lived there. तो जब वो नदी के पास खेलने जा रहे थे तब वहाँ पे एक आउल था, उसने उस, उन्हें वार्न किया कि आप मत जाइए वहाँ पे खेलने के लिए क्योंकि वहाँ पे क्रोकोडाइल्स रहते हैं। The friends ignored his advice and went to the river side to play. अब सभी फ्रेंड्स ने उसकी एडवाइस को इग्नोर कर दिया और वो नदी के पास खेलने के लिए चले गए। What happened next? अब उसके बाद क्या हुआ देखो, इसके बाद हमें ये कह रखा है use your imagination to complete the story, now write the story in your notebook. तो आपको अपनी इमेजिनेशन का यूज़ करना है और स्टोरी को ख़त्म करना है कि इसके बाद क्या हुआ होगा। तो बच्चों चलो इसका आंसर हम लिख लेते हैं। तो बच्चों इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, आप ये लिख सकते हैं a crocodile snapped at them and they ran away from the playground. तो एक क्रोकोडाइल ने उन पर स्नैप किया और इस वजह से वो सब डर गए और प्लेग्राउंड से भाग गए। तो ये आ जाएगा क्वेश्चन नंबर वन का कंप्लीट आंसर। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन में हमें कह रखा है let's now use the words given in the clue box to write a story, share it with your teacher, give it a suitable title. तो यहाँ पे हमें कुछ वर्ड्स दे रखे हैं, इन वर्ड्स को यूज़ करते हुए हमें एक स्टोरी बनानी है और यहाँ पे लिखनी है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों यहाँ पे आप कुछ स्टोरी इस तरीके से बना सकते हैं। Once there was a monkey who lived in a jungle. One day he felt hungry. While searching for food he saw a tree full of mangoes. He climbed high and ate all the sweet mangoes and enjoyed its taste. Later he jumped off the tree and ran away. तो एक मंकी था जो एक जंगल में रहता था और उसे भूख लगी थी काफ़ी ज़्यादा और इसलिए भोजन की तलाश कर रहा था। तभी उसने देखा एक पेड़ जिस पे बहुत सारे मैंगोज़ यानी आम लगे हुए थे। वो पेड़ पर बहुत ज़्यादा ऊंचाई पे चढ़ गया और उसने सभी मैंगोज़ जो मीठे मीठे मैंगोज़ थे वो खा लिए और उसने इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा इंजॉय किया। और उसके बाद क्या हुआ कि वो नदी से उस पेड़ से कूद गया नीचे और दूर चला गया। ठीक है बच्चों, अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि प्रकृति में जानवरों का महत्व समझाते हुए जंगलों के नष्ट होने से उन पर पड़ रहे प्रभावों के बारे में बच्चों के साथ चर्चा करें। तो बच्चों ये थी आज की हमारी इंग्लिश की worksheet एंड I hope आप सभी को ये worksheet बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.